Welcome to V R L. ये एक ऐसा पॉइंट है जो कि हर एक लर्नर को परेशान करता है कि क्या उसको एक पेड कोर्स की तरफ जाना चाहिए या फिर उसको एक फ्री कोर्स लेना चाहिए जो कि इंटरनेट में ऑलरेडी अवेलेबल है। तो पहले आते हैं इसमें जो दो टाइप के लोग आते हैं। तो जो पहली कैटेगरी के लोग होते हैं वो पेड कोर्सेज को अफोर्ड कर सकते हैं। अब इसमें महंगा या सस्ता हो वो सेपरेट वीडियो में बात करेंगे, तो अभी के लिए हम जस्ट ये रहते कि वो अफोर्ड कर सकते हैं। तो इसमें क्या रहता है कि उनके माँ बाप ने उनको पैसे दिए होते हैं, तो एक ह्यूमन साइकोलॉजी होती है कि यार पैसे दिए हैं तो करना पड़ेगा, तो ऑटोमेटिकली एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी या सीरियसनेस आ जाती है और उस टाइम में लोग सोशल प्रेशर की वजह से उसको कर ही लेते हैं। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। अगर आपका माइंड, अगर आपका मन फिर भी नहीं कर रहा उसको करने का, लेकिन आप इन सब वजह से अगर आप उसको कर रहे हो तो ये एक अच्छी चीज़ है। लेकिन मैं तो चाहता हूँ कि आप कुछ ऐसा करो जो कि आपके अंदर से आए। और इसमें जो दूसरी कैटेगरी के लोग आते हैं जो कि फ्री कोर्स करते हैं, और इसमें भी दो टाइप के लोग होते हैं। पहले जो वो होते हैं जिनके पास बहुत ही कम या फिर पैसा होता ही नहीं है, तो उनके पास कुछ और ऑप्शन रहता ही नहीं है बजाय फ्री कोर्स करने का। तो वो इंटरनेट में हर जगह ढूंढते हैं तो उनको मिल भी जाता है अगर वो अवेलेबल है तो। वो अपना ज़्यादा टाइम एक फ्री कोर्स को सर्च करने में लगा देते हैं, जो कि उनके लिए भी अच्छा रहता है, क्योंकि उनको इसी ढूंढने में उनको कम से कम दो या तीन सेम टाइप के कंटेंट के कोर्स मिल जाते हैं। और अगर वो दो या तीन उनको सेम कर लेते हैं, अगर उनको पढ़ लेते हैं, तो उसमें से वो कुछ एक नया सीखते हैं और जिस किसी में भी जो कमी होती है वो उनको पता ही रहती है कि इसमें क्या कमी है, तो कुछ उसमें से अच्छा गेन करते हैं। और जो गेन नहीं कर पाते वो फिर ब्लेम करते हैं कि इसने हमें गलत सिखाया। खैर वो भी एक दूसरा एक अलग टॉपिक बन सकता है, वो भी हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो अभी के लिए हम एक इसी पॉइंट में स्टिक रहते हैं। इसमें से एक बात मैं अभी क्लियर कर देता हूँ, आप जिस किसी का भी कोर्स ले रहे हो, चाहे वो डिजिटल मार्केटिंग हो या वीडियो एडिटिंग हो या कंप्यूटर के बारे में सीखना हो, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर, या फिर आपको कोडिंग सीखनी है, या फिर आपको डेटा साइंस सीखना है, या फिर आपको ऑटोमेशन सीखना है कि किसी भी वेबसाइट को ऑटोमेट करना है या अपनी कोई चीज़ ऑटोमेट करना, उस टाइप का कंटेंट कई हद तक आपको इंटरनेट में फ्री में मिल जाएगा। कुछ कोर्सेज में इसको एक एज एन एक्सेप्शन ले सकते हैं कि जहाँ पर वो फ्री में नहीं मिलेगा, या फिर अगर वो मिल भी रहा है तो उतने लेवल का नहीं होगा, उतने एक अच्छे लेवल का नहीं होगा, उसमें वो कहते हैं ना फिनिशिंग टच उतना अच्छा नहीं होगा कि वो आपको उतना अच्छे से सिखा पाए। तो हालांकि हर चीज़ में एक्सेप्शन तो रहता ही है। तो मेरा पॉइंट यहाँ पर यह है कि अगर आप कोई भी कोर्स करना चाहते हो तो आप सबसे पहले उसको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में पूरी तरीके से छान दो, कहीं वो फ्री में तो नहीं मिल रहा। अगर वो फ्री में अवेलेबल है, क्योंकि ऐसा बस वही लोग करेंगे जिनके पास पैसे नहीं होंगे या फिर वो उन पैसों को कहीं और स्पेंड करना चाहते हैं, जैसे अपने कपड़े, जूते, कुछ भी उनकी जो ज़रूरत की चीज़ें होती है उसको ख़रीदने में उसको स्पेंड कर देते हैं और उनको पता रहता है कि ये कोर्स हम यहाँ से भी फ्री में सीख लेंगे, तो it doesn't matter कि उनको, और वो पेरेंट्स को भी बता देंगे कि हमने सीख लिया है, तो उनको उतना ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। अब आते हैं कि अगर वो कहीं फ्री में भी अवेलेबल नहीं है तो अब आप क्या करोगे। तो उसका एक ही सोल्यूशन है कि आपको उसके रिलेटेड बुक्स पढ़नी पड़ेंगी और उनके पेजेस आप ढाई सौ से लेके दो हज़ार तक कितने भी पेजेस हो सकते हैं वो सब आपको पढ़ने पड़ेंगे।
और जो उसके रिलेटेड जो बुक्स हैं वो आपको पीडीएफ फॉर्म में इंटरनेट में फ्री में मिल जाएंगी। अगर आपकी किस्मत अच्छी हुई तो वो फ्री में मिल जाएंगी, अगर अच्छी नहीं है आपको ख़रीदनी पड़ेगी किसी भी अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट से। और ये काम करने के लिए आपको टाइम और पेशेंस चाहिए जो कि आपके पास है नहीं। तो आप इन the end उसको आप पैसे दे के ही सीखोगे। और जो लोग आपको सिखा रहे हैं उन्होंने भी इतना ही टाइम और पेशेंस लगा के वो बुक को पढ़ा है और वो चीज़ आपको सिखा रहे हैं। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको क्या करना है। इन the end फैसला आपका है, ज़िंदगी आपकी है। अगर आपको कुछ पसंद आया तो आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों का शेयर कीजिए और अगर इसी टाइप के कंटेंट चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this.